हेलो बच्चों चलिए आज कक्षा पांच की जो दूसरा अध्या है उसको आज हम देखते हैं यह है इमानदार किसान यह कहानी है ठीके तो यह कहानी किसके बारे में है तो देखते हैं यहाँ पे हम सभी जानते हैं कि किसान मेनती और सहिजनू होते है जब उनकी सारी फसल बाड में बह जाती है या सूखा पढ़ने पर सूख जाती है उस समय भी वो नहीं घबराते एसे समय उनके जीवन में आते ही रहते हैं राजा भानुप्रताप के मन में जब यह विचार आया कि क्या निर्धन्ता में भी कोई अपने आदर्सों पर टिकारे सकता है तो उसके मंत्री ने जड़ से एक किसान का नाम पेश किया और कहा कि यह व्यक्ति किसी भी परिस्तिति में डिगने वाला नहीं है राजा ने परिक्षा ली और बात सच निकली प्रस्तुत पार्टनेतिक मुल्यों पर आधारित है बच्चों के लिए यह कता प्रणासपद है तो बच्चों यह कहानी एक किसान की है जो की बहुत ही ज़्यादा इमानदार था वो गरीब था लेकिन हमेशा इमानदारी से का करता था तो चलिए विशय को आरम करने से पहले हम सब्ध भंडार में से सब्ध देख लेते हैं यह आपके सब्ध हैं और अर्थ के साथ न्याई प्रिय मतलब न्याई को पसंद करने वाला निधन्ता गरीबी अधर्स अच्छे सिध्धांत परिक्ष्या जांच प्रसंसक प कारीब करने वाला ब्यतीत बीतना विचार मगन सोचने में लीन गिन्या सोने के सिख्के स्वनकलस सोने का घड़ा इनाम पुरसकार मिशाल उदाहरन नमूना इंकार मना करना प्रजा पालक प्रजा या जन्ता का पालन करने वाला बहुंचक Nanay it. तो चलिए विशेय पे चलते हैं क्या है इसमें ध्यान से सुनिए और आप भी मेरे साथ पढ़िए तो बहुत पुराने समय की बात है एक रियासत थी राजगड़ वहां के राज़ा थे भानुप्रताफ सिंग वे न्याई प्रिया एवंग प्रजापालक थे उनके राज़्य में एक किसान रहता था उसका नाम था राम प्रकास वो बहुत परिश्रमी एवंग इमानदार था किसी भी वस्तु के लिए उसके मन में भूल से भी लोब नहीं आता था पूरे गाउं में उसके आदर्सों का डंगता बस्ता था एक दिन राजा के मन में विचार आया कि कोई भी व्यक्ति निर्धनता में अपने आदर्सों पर तिका नहीं रह सकता यद्धपी राजा इमानदारी का प्रसंद सकता पर अपने विचार की परिक्षा लेना चाहता था इसके लिए उसने अपने मंत्री को बुलाया उन्होंने मंत्री से पूछा क्या कोई ऐसा व्यक्ति है जो गरीबी में भी इमानदार बना हुआ हो मंत्री ने बताया राम प्रकास इमानदारी की मिशाल है क्या वो व्यक्ति परिक्षा देने को तयार होगा राजा ने पूछा मंत्री ने कहा हाँ वो इसके लिए तियार होगा उसकी परिक्षा ले ली जाए वो परिक्षा में हार गया तो आपकी बाद सच साबित हो जाएगी दो तीन दिन ब्यतीत होगे एक दिन रामप्रकास अपने खेत में हल चला रहा था कि उसका हल किसी कठोर चीज से टकराया उसने जुक कर मिट्टी हटाई तो उसे सोने का एक कलश नजराया रामप्रकास ने घड़ा बहार निकाला कलश में सोने की गिन्निया और हीरे की एक अंगूठी थी गरीब रामप्रकास के लिए यह कलश किसी बड़े खजाने से कम न था रामप्रकास कुछ देर विचार मगन रहा बहुत विचारने के पश्चात वो स्वन कलश लेकर सीधे राज दरवार में गया उसने राजा को सारी बात सच सच बता दी राजा उसकी इमानदारी दे कर भोंचक कर गया मन ही मन राजा को स्वयंग पर बड़ी गलानी हुई आखिरकार किसान की इमानदारी ने राजा को हरा ही दिया राजा ने प्रसंद होकर रामप्रकास को सो गिन्या इनामे देनी चाही लेकिन उसने सोने की गिन्या लेने से साफ इंकार कर दिया राजा ने इंकार का कारण जानना चाहा रामप्रकस बोला मैं अपनी मेहनत से कमाई रोटी खाना चाहता हूं यदि मैंने ये गिन्या आपसे ले ली तो मेरे मन में भी लोब लालच और पाप घर कर जाएगा इसके कारार मेरा इमानदारी रूपी धन नश्ट हो सकता है ये कहकर रामप्रकस अपने घर की और चल दिया राजा प्रस्निसावरी नजरों से कभी घर की और जाते रामप्रकस को देख रहा था तो कभी मंतरी को तो बच्चों ये एक इमानदार किसान की काहनी है जिसकी इमानदारी की परिक्षा खुद राजा ने ली और उन्हें ये पता चला कि वो बहुत ज़्यादा इमानदार था और जो की खजाना हाथ लगने पर भी उसने उसे ना रखते हुए राजा को वापस करने की उसने सोची किसानने ठीके क्यूं क्यूंकि वो अपनी इमानदारी रुपक धन को वो नर्ष्ट नहीं करना चाहता था इसलिए तो बच्चों इस कहानी को आप भी पढ़िए बार बार पढ़िए और कहानी को समझ लिजिए जो सब्दियां पर हैं उनको भी उनके अर्थ के साथ पढ़िए और यहां पर बहुत सारे जैसे की गिन्निया हैं और बहुत सारे सब्दे से हैं गलानी है और ब्यतीत है इस तरह के कुछ सब्दे हैं आप उनको बार बार पढ़िए ठीके और जिसे पढ़िए कि आपके मूँ से वो अच्छे से आप उसे बोल पाएं ठीके तो आप इसलिए अध्याय को ठीक से पढ़िए और आगे की वीडियो में हम इसके प्रस्ना उत्तर पर चलेंगे थैंक यू